कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e-pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल cgpsc e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे प्रदेश के नवगठित 29वें जिले मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी पर। आप सभी को पता होगा हाल फिलहाल में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा तीन नए जिलों का उद्घाटन किया गया है। 29वें जिले के रूप में मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी, 30वें जिले के रूप में सारंगढ़ बिलाईगढ़ और 31वें जिले के रूप में अस्तित्व में आया है आपका खैरागढ़ छुईखदान गंडई। देखिए, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा पिछले साल पांच नए जिलों के गठन किए जाने की घोषणा की गई थी। एक था आपका मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी, जो कि राजनांदगांव से पृथक होकर के अस्तित्व में आने वाला। दूसरा है आपका खैरागढ़ छुईखदान गंडई, ये भी राजनांदगांव जिले से पृथक होकर के अस्तित्व में आएगा। तीसरा था आपका सारंगढ़ बिलाईगढ़, जो कि बलौदा बाजार और रायगढ़ से पृथक होकर के एक नया जिला बना। और चौथा है आपका सक्ती, जो कि जांजगीर चांपा जिले से पृथक होकर के अस्तित्व में आएगा। और पांचवा है आपका मनेन्द्रगढ़ भरतपुर चिरमिरी, जो कि आपके कोरिया जिले से पृथक होकर के अस्तित्व में आएगा। इन पांच जिलों में से तीन जिले आपके अस्तित्व में आ चुके हैं इस सितंबर महीने में। 1 सितंबर 2022 को राजपत्र में अधिसूचना जारी हुआ और तीन जिले, 29वें जिले के रूप में आपके, आपका मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी, 30वें जिले के रूप में सारंगढ़ बिलाईगढ़ और 31वें जिले के रूप में खैरागढ़ छुईखदान गंडई आपका अस्तित्व में आ चुका है। दो जिले अभी भी अस्तित्व में आने बाकी है, एक है सक्ती और एक है आपका मने, मनेन्द्रगढ़ भरतपुर चिरमिरी। ये दो जिले अभी भी अस्तित्व में आने के लिए बाकी है। ठीक है, आज के इस क्लास में हम 29वें जिले मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी जिले का एक डिटेल वीडियो कवर करने वाले हैं। ठीक है, आज केवल एक ही जिले का वीडियो आएगा, कल और एक वीडियो आएगा जिसमें हम 30वें जिले सारंगढ़ बिलाईगढ़ का डिटेलिंग करेंगे और उसके नेक्स्ट डे एक और वीडियो आएगा जिसमें हम खैरागढ़ छुईखदान गंडई का डिटेलिंग करेंगे। ठीक है, अभी लगातार तीन दिन में तीन जिलों का आपका डिटेलिंग वीडियो आ जाएगा। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं। हमारे प्रदेश का 29वां जिला मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी। देखिए, हमारे प्रदेश में इससे पहले जो आपका जिला अस्तित्व में आया था, आपका 28वां जिला, वो था आपका गोरेला पेंड्रा मरवाही। ठीक है, जो कि बिलासपुर से पृथक होकर के अस्तित्व में आया था। यह जिला बना था आपका 10 फरवरी, 10 फरवरी 2000, 2020 को यह जिला अस्तित्व में आया था। इसका भी डेट आपको याद रखना है। ठीक है, अभी जो नए जिले अस्तित्व में आ रहे हैं केवल उसी को याद करते रहेंगे। क्या पता पीएससी या व्यापम आपके पिछला जो आपका 28वां जिला जो अस्तित्व में आया था वो किस डेट को सृजित हुआ या किस डेट को अस्तित्व में आया करके आपसे प्रश्न पूछ देगा। तो याद रखना, जो हमारे प्रदेश का जो 28वां जिला था गोरेला पेंड्रा मरवाही, ये 10 फरवरी 2020 को अस्तित्व में आ चुका था। अब आ रहा है आपका 29वां जिला मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी। ठीक, देखिए सबसे पहले हम इसकी सीमाओं को डिस्कस कर लेते हैं कि ये जो आपका नवीनतम जिला है मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी, चार दिशाओं में इसकी सीमा किन किन के साथ सीमा साझा कर रही है। ठीक है, देखिए इसके ऊपर है आपका राजनांदगांव। राजनांदगांव से पृथक होकर के अस्तित्व में आया है आपका मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी। यह है आपका अंबागढ़ चौकी, यह है मोहला और यह है आपका मानपुर। देखिए दिशा को समझिएगा, यह है आपका उत्तर दिशा, नीचे दक्षिण, इस तरफ है आपका पूर्व और यह है आपका पश्चिम दिशा। देखिए इस मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी की जो आपकी उत्तर दिशा है, उत्तर दिशा सीमा साझा करती है राजनांदगांव जिले के साथ, जबकि इसकी दक्षिण दिशा सीमा साझा करती है आपके कांकेर के साथ। देखिए कांकेर को ना जनरली कोई भी डॉक्यूमेंट में अगर कांकेर का नाम का अगर जिक्र आता है तो उसका पूरा नाम लिखा जाता है उत्तर बस्तर कांकेर। ठीक है, देखिए बस्तर जो है पृथक होकर के सबसे पहले आपके तीन पार्ट में डिवाइड हुआ था, एक था कांकेर और एक था आपका दंतेवाड़ा। तो जो आपका कांकेर है उसका पूरा नाम लिखा जाता है उत्तर बस्तर कांकेर, जबकि दंतेवाड़ा का पूरा नाम लिखा जाता है दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा यहां पर जो आपका इसकी मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी की जो दक्षिण सीमा है ये कांकेर यानी कि उत्तर बस्तर कांकेर के साथ सीमा साझा करती है, जबकि इसकी पूर्वी सीमा बालोद जिले के साथ सीमा साझा करती है और पश्चिमी सीमा जो है ये महाराष्ट्र राज्य के साथ सीमा साझा करती है। ठीक है, ये तो हो गया एक ओवरव्यू। अब थोड़ा सा अगर और डिटेलिंग में जाकर के अगर इसे प्रश्न पूछना जा, पूछा जाना हुआ तो इसे ध्यान दीजिएगा। जो आपका मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी है, इस मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी की उत्तरी सीमा राजनांदगांव जिले के छुरिया तहसील के साथ सीमा साझा करती है। ठीक है, राजनांदगांव जिले के छुरिया तहसील के साथ सीमा साझा करती है, जबकि इसकी दक्षिणी सीमा कांकेर जिले के दुर्ग कोंदल और पखांजूर तहसील के साथ सीमा साझा करती है। दुर्ग कोंदल और पखांजूर तहसील के साथ सीमा साझा करती है, जबकि इसकी पूर्वी सीमा बालोद जिले के डोंडी और डोंडी लोहारा दो तहसीलों के साथ सीमा साझा करती है, डोंडी और डोंडी लोहारा, जबकि इसकी जो पश्चिमी सीमा है ये महाराष्ट्र राज्य के साथ सीमा साझा करती है। तो पूरा डिटेल में कीजिएगा। देखिए उत्तर दिशा राजनांदगांव की छुरिया, दक्षिण दिशा कांकेर का दुर्ग कोंदल और पखांजूर, पूर्व दिशा बालोद के डोंडी और डोंडी लोहारा, पश्चिम दिशा महाराष्ट्र राज्य के साथ सीमा साझा करता है। ठीक है, ये चीज तो एकदम क्लियर कट आपको बनना चाहिए। क्या होता है कई बार आपके कथन आधारित प्रश्न से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसमें आप आपसे रैंडमली कोई भी एक दिशा और दिशा के साथ सीमा साझा कर रहा है ऐसा कोई भी एक कथन दे देगा, उसको ध्यान से पढ़ करके अटेम्प्ट कीजिएगा। ये अभी काफी हाईलाइट में है, ये जो नए जिले जो अस्तित्व में आए हैं इनसे प्रश्न पूछे जाने की संभावना काफी ज्यादा है। ठीक, चलिए अब एक एक करके इनका डिटेलिंग देखते हैं कि इसका घटनाक्रम किस प्रकार से है, कब घोषणा हुआ, कब दावा आपत्ति संबंधित अधिसूचना जारी किया गया और कब जिले आपके अस्तित्व में आए। एक एक करके इसका पूरा डेट इंपॉर्टेंट है, पूरा डेट के साथ याद रखना। उनतीसवां जिला मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी। देखिए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा 15 अगस्त 2021 स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर चार नए जिलों के गठन किए जाने की घोषणा की गई थी। एक था आपका मनेन्द्रगढ़ भरतपुर चिरमिरी, दूसरा था आपका सारंगढ़ बिलाईगढ़, तीसरा था आपका सक्ती और चौथा था आपका मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी। इन चार नए जिलों के गठन किए जाने की घोषणा की गई थी मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा 15 अगस्त 2021 को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर। ठीक है, उसके बाद एक अधिसूचना जारी हुआ 20 अक्टूबर 2021 को। 20 अक्टूबर 2021 को इसकी दावा आपत्ति अधिसूचना जारी हुई। देखिए मार्केट में ना बहुत से पुस्तकें हैं जिसमें ये जो दावा आपत्ति वाले अधिसूचना है इसी को इसका सृजन की अधिसूचना बता दिया गया है। ठीक है, क्योंकि जब ये आपका राजपत्र प्रकाशित हुआ था तो उसमें उन्होंने लिख दिया है कि ये जिला जो है इस डेट में अधिसूचना जारी हुआ और यही डेट से जो है ये जिला अस्तित्व में आया है। नहीं, ये दावा आपत्ति अधिसूचना थी जो आपका 20 अक्टूबर 2021 को जो आपकी अधिसूचना जारी हुई थी, ये दावा आपत्ति अधिसूचना थी। दावा आपत्ति अधिसूचना यानी कि जो आपका नया जिला अस्तित्व में आने वाला है वो किसी जिले से पृथक होकर के बनेगा, तो इसकी सीमाओं को लेकर के अगर किसी व्यक्ति विशेष, किसी समुदाय विशेष को किसी प्रकार की आपत्ति है तो ये दावा आपत्ति अधिसूचना जारी करके उन्हें 60 दिनों का समय दिया जाता है। 60 दिनों के बीच में वो अगर ये नवगठित जो जिला है उसकी सीमाओं संबंधित अगर किसी व्यक्ति विशेष या किसी समुदाय विशेष को किसी प्रकार की आपत्ति हो तो वो 60 दिन के भीतर दावा आपत्ति पेश कर सकता है। ठीक है, तो ये जो आपका 20 अक्टूबर 2021 को इसकी दावा आपत्ति संबंधित अधिसूचना राजपत्र में प्रकाशित किया गया था। ठीक है, अब उसके बाद सृजन अधिसूचना 1 सितंबर 2000, 1 सितंबर 2022, ध्यान दीजिएगा, 1 सितंबर 2022 को इसके सृजन से संबंधित अधिसूचना राजपत्र में प्रकाशित हुआ। सृजन से संबंधित यानी कि अब दावा पत्ती के पश्चात ये जो जिले हैं ये आपके अस्तित्व में आते हैं। ठीक है, अस्तित्व में ये जो जिले हैं आपके आते हैं, तो इनके अस्तित्व में आने संबंधित, इनके सृजन से संबंधित अधिसूचना राजपत्र में प्रकाशित हुआ 1 सितंबर 2022 को। ठीक है, घोषणा हुआ था पंद्रह, पंद्रह अगस्त 2021 को घोषणा हुआ। दावा आपत्ति संबंधित अधिसूचना राजपत्र में प्रकाशित हुआ 20 अक्टूबर 2021 को, जबकि इसके सृजन संबंधित यानी कि अस्तित्व में आने से संबंधित अधिसूचना राजपत्र में प्रकाशित हुआ आपके 1 सितंबर 2022 को। ठीक है, 1 सितंबर 2022 को तीनों के तीनों जिले यानी कि आपका मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी, सारंगढ़ बिलाईगढ़ और खैरागढ़ छुईखदान गंडई, इन तीनों के सृजन संबंधित अधिसूचना जो है आपके 1 सितंबर 2022 को जारी कर दिया गया था। अब देखिए, ये तो अधिसूचना जारी किया गया, लेकिन औपचारिक तौर पर इसका उद्घाटन किया गया उसके अगले दिन 2 सितंबर 2022 को। 2 सितंबर 2022 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा, ठीक है, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा जो है आपके मिनी स्टेडियम मोहला में, मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी के मोहला के मिनी स्टेडियम में जाकर के इस नए जिले का उद्घाटन किया गया। इसके लिए एक उद्घाटन समारोह आयोजित किया गया था जिसके मुख्य अतिथि थे आपके मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी, और इस आपके उद्घाटन समारोह का अध्यक्ष बनाया गया था श्री अमरजीत सिंह भगत को। ठीक है, जो कि मुख्यमंत्री के 13 कैबिनेट मंत्रियों में से एक है श्री अमरजीत सिंह भगत। श्री अमरजीत सिंह भगत जो कि वर्तमान में हमारे प्रदेश के खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति निगम के जो है विभाग इनके पास है, नागरिक आपूर्ति विभाग के मंत्री है ये, ठीक है। वर्तमान में वैसे तो जो इनका विधानसभा सीट है वो सीतापुर है, लेकिन हमारे प्रदेश को जो कुछ कैबिनेट मंत्री है उन्हें कुछ कुछ नवीनतम जिलों का अतिरिक्त प्रभार भी सौंपा गया है, ठीक है। तो ये जो श्री अमरजीत सिंह भगत जो है इस उद्घाटन समारोह के अध्यक्ष थे। इसमें एक एक चीज बताने का कारण क्या है कि अभी के डेट में जो है कथन आधारित प्रश्न में किसी प्रकार के कथन को रैंडमली जोड़ देता है, ठीक है। तो ये जितने भी डेट है ये डेट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। उद्घाटन किसके द्वारा किया गया, उद्घाटन समारोह की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा, पढ़ने में कुछ वाया नहीं जाता, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, 2 सितंबर राजपत्र में अधिसूचना कब प्रकाशित हुआ, 1 सितंबर 2022 को। औपचारिक तौर पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा मोहला के मिनी स्टेडियम से इस आपके नए जिलों इस नए जिले का उद्घाटन किया गया। मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी का 29वें जिले के रूप में उद्घाटन किया गया। इस उद्घाटन समारोह के मुख्य अतिथि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी स्वयं थे और इस उद्घाटन समारोह के अध्यक्ष थे श्री अमरजीत सिंह भगत, ठीक है। अब देखिए, ये जो आपका नया जिला जो आपका अस्तित्व में आ रहा है इसका मातृ जिला है राजनांदगांव, यानी कि राजनांदगांव जिले से पृथक होकर के आपके मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी अस्तित्व में आएगा। जबकि ये जो आपके मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी जो जिला है ये किस संभाग के अंतर्गत आएगा, तो ये आएगा आपके दुर्ग संभाग के अंतर्गत। देखिए दुर्ग संभाग में अब तक जो है आपके टोटल 5 जिले थे। 5 जिले कौन कौन से, एक दुर्ग, दूसरा बेमेतरा, तीसरा बालोद, चौथा राजनांदगांव और पांचवा था आपका कवर्धा, ठीक है। अब एक जुड़ गया कौन सा, आपके मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी एमएमए, प्लस एक और जिला आपका अस्तित्व में आया, जैसे कि मैंने बताया आपके 1 सितंबर को 3 जिलों का सृजन हुआ, तो एक और जिला है आपका खैरागढ़ छुई खदान गंडई। तो टोटल अब दुर्ग संभाग के अंदर जिला की संख्या कितनी हो गई, टोटल हो गई आपके 7 जिले। दुर्ग संभाग के अंतर्गत अब जो है जिलों की संख्या कितनी है, दुर्ग संभाग के अंतर्गत अब जिलों की संख्या होती है आपकी 7। इंपॉर्टेंट है, जो भी बता रहा हूं ध्यान समझते हुए चलिएगा। 5 जिले पहले से ही थे, छठवां आपका ये 29वां जिला के रूप में आ रहा है मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी, और एक और बनेगा आपका खैरागढ़ छुई खदान गंडई, यानी कि अस्तित्व में आ चुका है, इसका भी राजपत्र में प्रकाशन हो चुका है और ये हमारे प्रदेश का 31वां जिला है खैरागढ़ छुई खदान गंडई, इकतीसवां, ठीक है, 31वां जिला है आपका खैरागढ़ छुई खदान गंडई। इसमें भी हम आगे एक डिटेल वीडियो करेंगे, तो ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ना। दुर्ग जिले में सब कितने, दुर्ग संभाग के अंतर्गत जिलों की संख्या कितनी हो गई है, दुर्ग संभाग के अंतर्गत अब जिलों की संख्या हो गई है 7। कौन कौन सा, एक दुर्ग, दूसरा आपका बेमेतरा, तीसरा बालोद, चौथा कवर्धा, पांचवा राजनांदगांव, छठवां आपके मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी और सातवां है आपका खैरागढ़ छुई खदान गंडई, जो कि ऑलरेडी आपका अस्तित्व में आ चुका है, ठीक। अब देखिए ये जो आपका मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी है, इसका पड़े, इसके पड़ोसी जिले कौन कौन से हैं? इसके पड़ोसी जिले की अगर हम बात करें तो इसके पड़ोसी में 3 जिले हैं।
एक तो उत्तर दिशा में है आपका राजनांदगांव, ठीक है, हमने यहां पे देखा था उत्तर दिशा में राजनांदगांव, दक्षिण दिशा में कांकेर और आपके पूर्व दिशा में, पूर्व दिशा में क्या है, पूर्व दिशा में है आपका बालोद, ठीक है, तीन जिले अस्तित्व में है। अगर पूछेगा कि इसका, इसकी सीमा किस अन्य राज्य के साथ सीमा साझा करती है, तो किसके साथ सीमा साझा करती है, महाराष्ट्र के साथ जो है आपकी ये मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी सीमा साझा करता है, ठीक है। अब देखिए, अब यहां पर थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इस मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी के अंतर्गत टोटल दो उपखंड आएंगे। कौन कौन से? एक रहेगा आपके मोहला और दूसरा मानपुर। उपखंडों की संख्या कितनी है? उपखंडों की संख्या है दो, एक मोहला और दूसरा मानपुर। तहसीलों की संख्या कितनी है? तो ध्यान दीजिएगा, तहसीलों की संख्या है पांच। इससे पहले पिछले साल के करंट अफेयर में मैंने यहां पे तीन तहसील लिखा था, लेकिन अब ये तहसीलों की संख्या आपकी अपडेट हो चुकी है। बहुत से न्यूज़पेपर में तहसीलों की संख्या केवल तीन ही बता रहा है, मोहला, मानपुर, अंबागढ़ चौकी। लेकिन राजपत्र में जो अधिसूचना प्रकाशित हुआ है ना, उसमें जाकर के ध्यान से देखिएगा, तहसीलों की संख्या है पांच। कौन कौन सा? मोहला, मानपुर, अंबागढ़ चौकी, ये तीन तो है, इसके अलावा दो और तहसील के नाम का जिक्र है, एक है औंधी और दूसरा है आपका खटगांव। औंधी और खटगांव ये दो और तहसील जो है इसके अंतर्गत जुड़े हैं, ठीक है। आपको तो पता ही है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा जहां पे भी आपके आ, किसी भी समारोह में जाते हैं तो वो कोई ना कोई एक नए तहसील के गठन किए जाने की घोषणा कर देते हैं। कब कौन सा नया तहसील अस्तित्व में आता है इसकी भी जानकारी हमें ठीक तरीके से प्राप्त नहीं होती है। तो ये अधिसूचना प्रकाशित हुआ है जिसे बताया गया है कि इस मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी के अंतर्गत टोटल आपके पांच तहसील रहेंगे, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी तीन, चौथा औंधी और पांचवा है आपका खटगांव, ठीक। अब इसका अगर हम थोड़ा सा भौगोलिक परिचय देख ले कि इस जिले का जो है एक बैकग्राउंड, उसका भौगोलिक बैकग्राउंड क्या है, उसे थोड़ा ध्यान समझ लीजिए। इस जिले से होकर के दो नदियां बहती है, एक है आपकी शिवनाथ नदी, ठीक है, और दूसरा है आपका कोटरी नदी, या इसे ही परलकोट नदी के नाम से जानते हैं। तो इस मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी से होकर के दो नदियां प्रवाहित होती है, एक है शिवनाथ नदी और दूसरा कोटरी या परलकोट नदी। इसका भी डिटेलिंग करेंगे आगे हम। अगर इसके हम भूगर्भिक बनावट, भूगर्भिक या स्थलाकृति बनावट की अगर हम बात करें तो यहां पर मिलता है आपके आर्कियंस, या इसे ही अवर्गीकृत रेवादार शैल समूह कहा जाता है, जिसमें मुख्यतः आपके गौण खनिजों की बहुलता होती है। इसके साथ साथ यहां पे जो है आपके धारवाड़ शैल समूह का भी विस्तार है, धारवाड़ शैल समूह, ठीक है। शैल समूह क्या है, कितने प्रकार के होते हैं, ये सभी के सभी जो है आपके छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का टॉपिक है। अभी हमारा आपका छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का क्लास चला था, पंद्रह मई से शुरू हुआ था, तीस अगस्त को कंप्लीट हुआ है। उसमें मैंने ये सारा चीज बताया हुआ है, शैल समूह क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। देखिए यहां पर जो है इसकी भूगर्भिक बनावट की अगर हम बात करें तो आर्कियन शैल समूह या इसे ही अवर्गीकृत रेवादार शैल समूह कहा जाता है, और साथ ही साथ धारवाड़ शैल समूह का विस्तार है यहां पे कुछ कुछ क्षेत्रों में, ठीक। अगर इसके हम भौगोलिक विभाजन की बात करें, भौगोलिक विभाजन यानी कि छत्तीसगढ़ को जो है टोटल आपके चार प्राकृतिक प्रदेशों में बांटा गया है। एक है छत्तीसगढ़ का मैदान, एक है पूर्वी बघेलखंड का पठार, एक है जशपुर सामरी पाट प्रदेश और एक है दंडकारण्य प्रदेश। तो जो मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी है, ये मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी आपके छत्तीसगढ़ के मैदान, ठीक है, छत्तीसगढ़ के मैदान क्षेत्र के अंतर्गत आता है। और इसके साथ साथ यहां पे ना थोड़ा सा एक बारीक से चीज समझना, इसका जो आपके मोहला मानपुर वाला हिस्सा है, मोहला मानपुर, ठीक है, ये मोहला मानपुर वाला जो हिस्सा है ना, ये दंडकारण्य प्रदेश के अंतर्गत आएगा। ब्रैकेट में लिख लेना, दंडकारण्य प्रदेश, दंडकारण्य प्रदेश के अंतर्गत आता है, ठीक है। जबकि अगर बात किया जाए नदी प्रवाह तंत्र, नदी प्रवाह तंत्र यानी कि हमारे छत्तीसगढ़ में जो है आपके महानदी प्रवाह तंत्र है, ब्राह्मणी नदी प्रवाह तंत्र है, सोनगंगा प्रवाह तंत्र है, इंद्रावती नदी, इंद्रावती या फिर इसे गोदावरी नदी प्रवाह तंत्र, नर्मदा नदी प्रवाह तंत्र, टोटल पांच नदी प्रवाह तंत्र है। उसमें से जो है आपके ये मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी आपके महानदी बेसिन या महानदी प्रवाह तंत्र का हिस्सा है। अगर भौगोलिक विभाजन की बात करें तो इसका जो अंबागढ़ चौकी वाला हिस्सा है ये आएगा आपके छत्तीसगढ़ के मैदान के अंतर्गत, जबकि मोहला मानपुर वाला जो हिस्सा है ये आएगा आपके दंडकारण्य प्रदेश के अंतर्गत, ठीक है। यहां पर अगर हम मिट्टी की विस्तार की बात करें तो ये वृष्टि छाया प्रदेश के अंतर्गत आता है। वृष्टि छाया प्रदेश जहां पे वर्षा जो है बहुत अल्प मात्रा में होती है और यहां पे पाई जाती है आपकी काली मिट्टी। अगर यहाँ पे काली मिट्टी पाई जाती है तो काली मिट्टी में लिए जाने वाले कृषि उपज यहाँ पर उगाए जाएंगे, जैसे कि काली मिट्टी में आपके गेहूं लिया जाता है, गन्ना लिया जाता है, कपास लिया जाता है। तो ये यहाँ पर जो है आपके काली मिट्टी का विस्तार है इस मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी में। अगर हम बात करें वनस्पति की तो यहां पर सागौन वृक्ष की बहुलता है, ठीक है। साल, सागौन, साजा, बीजा, ये सभी के सभी इमारती लकड़ियां हैं। तो यहां पर जो है आपके सागौन वृक्ष की बहुलता है, ठीक। अगर हम यहाँ पे खनिज भंडारण की बात करें तो मुख्य रूप से आपका यहां पर भंडारित है आपके लौह अयस्क और यूरेनियम। इसके अलावा थोड़ी बहुत मात्रा में यहाँ पे चूना पत्थर और थोड़ी बहुत मात्रा में क्वार्ट्जाइट जो है यहाँ पे गौण खनिज के रूप में पाए जाएंगे, ठीक है। अगर यहाँ जनजाति की बात करें तो यहां पर जो है आपके बैगा और अगरिया दो जनजाति जो है, दो जनजातियों का यहां पर निवास है, बैगा जनजाति और अगरिया जनजाति। क्योंकि देखिए बैगा और अगरिया जनजाति जो है ये आपके मैकाल पर्वत श्रेणी के अंतर्गत ये दोनों के दोनों जनजाति निवास करते हैं। मैकाल पर्वत श्रेणी जिसका विस्तार जो है आपके गोरिल्ला पेंड्रा मरवाही, कवर्धा, खैरागढ़, छुईखदान, गंडई, राजनांदगांव और मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी के ऊपरी क्षेत्र तक इस मैकाल पर्वत श्रेणी का विस्तार है। तो मैकाल पर्वत श्रेणी में निवास करने वाली जनजाति है आपके बैगा और अगरिया जनजाति, जो कि यहाँ पे मुख्य रूप से निवास करती है। तो ये था इसका ओवरव्यू। अब इसका एक मैप बना करके इसका डिटेलिंग करेंगे तब आपको चीजें और भी अच्छे समझ में आ जाएगी। ध्यान समझिएगा, जिन्होंने छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का बैच ज्वाइन किया था वो भी इस मैप से ही तैयारी करेंगे, आप लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट है। देखिए यह है हमारे प्रदेश का 29वां जिला मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी का एक डिटेलिंग मैप।
सबसे पहले इस मैप में लोकेट प्रमुख शहरों के नाम मैं आपको बताऊंगा, फिर एक एक करके हर एक शहर से जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्यों पर हम चर्चा करेंगे। ठीक है, दूसरा इंपॉर्टेंट चीज जो मैं अक्सर हमारे छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का जब हमारा बैच चल रहा था उस समय मैं आपको अपने स्टूडेंट को बताता हूं कि यहां पर ये जो मैप बनाया गया है ना, ये प्रतीकात्मक तौर पर है। हो सकता है कि कोई शहर या कोई जगह एग्जैक्ट इस लोकेशन पर ना हो जो कि इस मैप में दर्शाया गया है। यहां पर मेरा प्रयास यह रहता है कि स्टूडेंट की सुविधा के हिसाब से, ताकि स्टूडेंट अच्छे से चीजों को याद कर सके। देखिए, कभी भी कोई भी एग्जाम में आपसे जो है मैप में किसी जगह का लोकेशन नहीं पहुंचेगा कि आपके मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी में मोहला के आपके पूर्व दिशा में बोरिया डिब्बू है या पश्चिम दिशा में यह शहर है, ये कभी नहीं पूछता। उस शहर से जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्यों को पूछता है। तो हो सकता है कि कोई जगह जो कि इस मैप में दर्शाया गया है उसका लोकेशन थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन आप लोगों की सुविधा के लिए और आप लोगों को चीजों को याद कर सके, फैक्ट को याद कर सके, इसलिए सहूलियत के हिसाब से शहरों को दर्शाया गया है। ठीक है, तो चलिए देखिए, ध्यान समझिएगा, यह है आपके 29वां जिला मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी। यहां इस मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी से होकर के एक सड़क गुजरती है जिसका नाम है आपका स्टेट हाईवे नंबर फाइव, राजकीय राजमार्ग क्रमांक पांच, जो कि आपके राजनांदगांव जिले से होते हुए ये इंटर करती है आपके मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी में और नीचे चले जाती है आपके कांकेर की ओर। दूसरी सड़क इधर मौजूद है आपके बालोद। बालोद की तरफ से एक सड़क आती है जिसका नाम है नेशनल हाईवे नंबर 930, राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक 930, जो कि इस मानपुर से होते हुए ये चले जाती है आपके महाराष्ट्र की ओर। तो दो सड़क गुजर रही है। एक और सड़क है जिसका नाम है स्टेट हाईवे नंबर सिक्स, जो कि उड़ीसा से होते हुए आता है, मानपुर होते हुए गढ़चिरौली गढ़चिरौली की तरफ चले जाता है, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, अब देखिए स्टेट हाईवे नंबर फाइव में एक शहर है जिसका नाम है अंबागढ़ चौकी, दूसरा है मोहला और तीसरा है मानपुर। अंबागढ़ चौकी के अगर आप देखेंगे इधर राइट साइड में मौजूद है चितवा डोंगरी और इस तरफ मौजूद है आपके मोंगरा बैराज। मोहला के इधर मौजूद है भंडारी टोला, धूपत धूमत धाबी और बोदल। दूसरी तरफ मौजूद है बोरे डिब्बो और यह है आपका मानपुर। इस तरफ से महाराष्ट्र की ओर से एक नदी बहती है जिसका नाम है बाघ नदी, जो कि महाराष्ट्र और मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी सीमा बनाते हुए बहेगी। दूसरी है एक नदी जिसका नाम है शिवनाथ नदी, इसका डिटेलिंग अभी हम देखेंगे। और एक नदी है कोटरी नदी, इसका भी आगे हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, देखिए ध्यान समझिएगा। सबसे पहले नंबर पर है आपका अंबागढ़ चौकी। अंबागढ़ चौकी यहां पर मौजूद है एक मंदिर जिसका नाम है आपका अंबागढ़ माता का मंदिर। ठीक है, अंबा देवी मंदिर, अंबा देवी मंदिर जो कि एक पर्यटन स्थल है, अंबा देवी का यहां पर मंदिर है। दूसरा, यहां पर इसी अंबागढ़ चौकी में मौजूद है एक पहाड़ी जिसका नाम है आपका पाना बरस की पहाड़ी, पाना बरस पहाड़ी। कुछ पुस्तकों में पाना बरस और कुछ ग्रंथ एकेडमी की पुस्तकों में इसके लिए बाना बरस की पहाड़ी जो है नाम का जिक्र मिलेगा। बाना बरस पहाड़ी दोनों एक ही है। ठीक, बानाबरस की पहाड़ी से उद्गम होता है आपके एक नदी का जिसका नाम है शिवनाथ नदी। देखिए अभी मार्केट में उपलब्ध बहुत से पुस्तकों में ये आपका लिखा हुआ मिलेगा कि शिवनाथ नदी का जो उद्गम है ये महाराष्ट्र के गढ़चिरौली से होता है। इवन अगर हम इंडियन जीएस के भी कुछ पुस्तकों की बात करें तो उसमें भी आपको शिवनाथ नदी का उद्गम जो है ये महाराष्ट्र के गढ़चिरौली से इस शिवनाथ नदी के उद्गम का जिक्र मिलता है। लेकिन देखिए हमारे जो पीएससी और व्यापम ने जो पहले के जो एग्जाम में प्रश्न पूछा है उसमें यह पूछा था कि शिवनाथ नदी का उद्गम किस स्थान से होता है, तो आंसर लिया गया था राजनांदगांव जिले के अंबागढ़ चौकी, यानी कि जब ये आपका नया जिला जब आपका अस्तित्व में नहीं आया था, राजनांदगांव जिले के अंबागढ़ चौकी के पानाबरस की पहाड़ी से शिवनाथ नदी का उद्गम होता है। मार्केट में जो पुस्तकें हैं, जी हाँ, उसमें जो चीजें लिखी गई है वो भी फैक्चुअल चीजें हो सकती है, उन्हें उनके पास भी कुछ सोर्स होंगे। ये आ, अगर देखिए अब अगर पीएससी या व्यापम में ये क्वेश्चन रिपीट होता है वो अलग बात है कि अगर उसने आंसर ले लिया आपके महाराष्ट्र के गढ़चिरौली से शिवनाथ का उद्गम होता है वो अलग बात है। लेकिन अब तक जो आपके पीएससी और व्यापम ने जो आपके क्वेश्चन पूछे हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में, अगर आप कोई अनसॉल्व सॉल्व करते होंगे तो उसमें भी आपको दिखा होगा कि शिवनाथ नदी का जो उद्गम है ये अंबागढ़ चौकी के पानाबरस की पहाड़ी से शिवनाथ नदी का उद्गम होता है, ये आपको जिक्र मिलेगा ही। ठीक है, तो अभी फिलहाल हम इसको यही लेते हुए चल रहे हैं। दूसरा सोर्स को भी अगर आपको लेना है तो उसे भी एक दिमाग में माइंड में रखे रहिएगा कि गढ़चिरौली महाराष्ट्र से जो है आपके शिवनाथ नदी का उद्गम होता है। लेकिन अभी फिलहाल जो प्रीवियस ईयर के जो आपके एग्जाम प्रश्न पूछे गए हैं उसके आधार पर शिवनाथ नदी का उद्गम होता है आपके अंबागढ़ चौकी में बानाबरस या पानबरस की पहाड़ी से आपकी शिवनाथ नदी का उद्गम होता है, जिसकी कुल लंबाई है आपकी 290 किलोमीटर, 290 किलोमीटर। और यह सहायक नदी है आपकी महानदी की। महानदी में जाकर के यह विसर्जित होती है कहां पर? शिवरी नारायण में। ठीक है, शिवरी नारायण में जाकर के यह विसर्जित होती है, नारायण, ठीक है, शिवरी नारायण में जाकर के जो है ये विसर्जित होती है। हमारे छत्तीसगढ़ में बहने वाली सबसे लंबी नदी है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, सबसे लंबी नदी छत्तीसगढ़ में बहने वाली। अब देखिए अगर हम बात करें महानदी, महानदी की कुल लंबाई है आपका 858 किलोमीटर, लेकिन ये जो 858 किलोमीटर है ये छत्तीसगढ़ और उड़ीसा दोनों को मिला करके है। अगर केवल छत्तीसगढ़ में महानदी की लंबाई पूछी जाए तो वो है आपके 286 किलोमीटर। ठीक है, अब जो बता रहा हूं उसको ध्यान समझना। प्रश्न पूछा जाएगा छत्तीसगढ़ से होकर बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो वो होगा आपका महानदी। और छत्तीसगढ़ में बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी पूछा जाएगा तो आंसर होगा आपका शिवनाथ नदी। देखिए अगर प्रश्न पूछा जाता है कि छत्तीसगढ़ से होकर बहने वाली सबसे लंबी नदी तो वो होगा महानदी, क्योंकि महानदी का उद्गम होता है छत्तीसगढ़ से और छत्तीसगढ़ से होकर के बह रही है और उड़ीसा में जा रही है और जाके बंगाली खाड़ी में विसर्जित होती है, तो छत्तीसगढ़ से होकर बहने वाली सबसे लंबी नदी महानदी। छत्तीसगढ़ में यानी कि छत्तीसगढ़ की भौगोलिक सीमा में, छत्तीसगढ़ की भौगोलिक सीमा में बहने वाली सबसे लंबी नदी तो वो होगा आपका शिवनाथ नदी। ये तो आपका जीएस का पोर्शन है, ठीक है, इसको फिर भी एक चीज याद रखिएगा, ठीक है। तो पानाबरस की पहाड़ी से आपके शिवनाथ नदी का उद्गम होता है और यहीं पर आपके इसी अंबागढ़ चौकी में ही मौजूद है मोंगरा बैराज, एक छोटा सा स्टॉप डैम है, ठीक है। मोंगरा बैराज इंपॉर्टेंट है, शिवनाथ नदी के पानी को एक छोटा सा स्टॉप डैम बना करके रोका गया है, तो इंपॉर्टेंट है। कहां पर है ये भी मौजूद है आपके अंबागढ़ चौकी में। प्रश्न पूछा जाएगा, वैसे ये प्रश्न आया भी हुआ है पहले के एग्जाम में, जो मोंगरा बैराज है ये किस जिले में है पूछा जाएगा, तो मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी के अंबागढ़ चौकी तहसील के अंतर्गत ही मोंगरा बैराज आता है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट। इधर मौजूद है आपका चितवा डोंगरी। चितवा डोंगरी जो कि आपका नवपाषाणकालीन स्थल है, ठीक है, नवपाषाण नवपाषाण काल का स्थल है। इसकी खोज की गई थी आपके भगवान सिंह बघेल, भगवान सिंह बघेल और आपके रमेंद्रनाथ मिश्र, रमेंद्र नाथ मिश्र, इनके द्वारा जो है इस चितवा डोंगरी की गुफा, एक यहां पर गुफा है, चितवा डोंगरी की गुफा की खोज की गई थी, जहां पे नौ पाषाणकालीन मौजूद है आपके शैल चित्र। यहां पर जो है आपके टोटल टोटल 27, टोटल जो है यहां पर आपके 27 शैल चित्र प्राप्त हुए, 27। और विशेष बात, यहां पर एक ड्रैगन का ड्रैगन का शैल चित्र प्राप्त हुआ है, ठीक है, एक शैल चित्र है जिसमें ड्रैगन का अंकन है। तो चितवा डोंगरी जो कि नवपाषाणकालीन स्थल है, जिसकी खोज आपके भगवान सिंह बघेल और रमेंद्रनाथ मिश्र के द्वारा किया गया था, इसमें टोटल 27 शैल चित्र प्राप्त हुए हैं, जिसमें एक ड्रैगन के चित्र का भी अंकन मिलता है। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, उसके बाद मोहला। अब थोड़ा सा ध्यान देना, ये जो मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी जो नवीनतम जिला बना है, इसके जिला मुख्यालय को लेकर के भी काफी विवाद है। जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो राजपत्र प्रकाशित हुआ है 1 सितंबर 2022 को, <coughs> सॉरी, उसमें इसके जिला मुख्यालय से संबंधित कोई भी डिटेल नहीं किया गया है। वैसे न्यूज आ रही है कुछ न्यूज़पेपर में कि इस आपके मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी का जो जिला मुख्यालय रहेगा वो रहेगा आपके मोहला, ठीक है। और कायदे से इस मोहला को ही बनाया जाना काफी वाजिब है। क्यों? क्योंकि मानपुर से भी ये डिस्टेंस पास में पड़ेगा और अंबागढ़ चौकी से भी ये डिस्टेंस जो है आपका पास में पड़ेगा। लेकिन फिलहाल अभी भी इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। लेकिन हां, यहां पर जो है आपके कलेक्टर और पुलिस अधीक्षक की नियुक्ति यहां पर की जा चुकी है। एक वैसे तो ये पुलिस अधीक्षक कौन है, कलेक्टर कौन है, ये आपसे किसी भी एग्जाम में नहीं पूछेगा, लेकिन जो इस मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी के जो निवासी है वो थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि आपके इस नवीनतम जिले मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी के कलेक्टर नियुक्त किए गए हैं एस जयवर्धन, और इसके पुलिस अधीक्षक नियुक्त किए गए हैं आपके येदुवेल्ली अक्षय कुमार, ठीक है। ये कलेक्टर और आपके आ, पुलिस अधीक्षक यहाँ पे नियुक्त हुए। तो ये बैठे हैं कहां पर? ये बैठेंगे आपके जिला मुख्यालय में। तो अभी तक कुछ न्यूज़पेपर से जानकारी मिली है कि मोहला जो है इसका जिला मुख्यालय होगा, लेकिन ऑफिशियल गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा कोई भी नोटिफिकेशन में जिक्र नहीं है, ठीक है। तो मोहला, अब देखिए ये जो आपका मोहला के साइड में मौजूद है भंडारी टोला, धूमत धाबी और आपके बोदल, ये यहां पर मिलता है आपके यूरेनियम। यहां पर यूरेनियम के भंडारण है, यूरेनियम। इस यूरेनियम का जो उपयोग है परमाणु ऊर्जा में इसका उपयोग होता है, परमाणु ऊर्जा। इसका उत्खनन अभी प्रारंभ नहीं हुआ है, लेकिन यहां पे भंडारण के साक्ष्य मिले हैं। इस मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी के भंडारी टोला, बोदल और धूमत धाबी नामक स्थान पे जो है आपके यूरेनियम के साक्ष्य मिले हैं, जहां ये जो आपके यूरेनियम है ये परमाणु ऊर्जा में उपयोग में लाया जाता है। ठीक है, दूसरी तरफ मौजूद है आपका बोरिया डिब्बू, जहां पर आपके आयरन ओर यानी कि लौह अयस्क का भंडारण है। किसका भंडारण है? आयरन ओर यानी कि लौह अयस्क। नीचे तरफ मौजूद है आपका मानपुर। मानपुर बस याद रखना है, ये मोहला मानपुर वाला जो एरिया है ये नक्सल प्रभावित एरिया है। ठीक है, नक्सल प्रभावित एरिया है। और दूसरा ये जो आपका मोहला और मानपुर है, मोहला, मोहला मानपुर, ये जो है एक संयुक्त रूप से एक विधानसभा सीट है। ठीक है, एक विधानसभा क्षेत्र है, एक विधानसभा सीट है, विधानसभा सीट, ठीक, जो कि एसटी कैटेगरी यानी कि अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए आरक्षित है। अनुसूचित जनजाति वर्ग का यहां पर विधानसभा सीट है और यहां के वर्तमान के इस मोहला मानपुर के विधायक है आपके इंद्र, इनका नाम है आपका इंद्र शाह मंडावी, इंद्र शाह मंडावी, जो कि वर्तमान में विधायक है इस मोहला मानपुर के। एसटी वर्ग के लिए आरक्षित है ये मोहला मानपुर सीट। ठीक है, इसे भी थोड़ा याद रख लेना। अब देखिए शिवनाथ नदी हो गया, एक है आपका कोटरी नदी। कोटरी नदी का उद्गम होता है आपके मोहला तहसील से, मोहला तहसील से कोटरी नदी का उद्गम होता है। कोटरी नदी जिसका अन्य नाम है आपका परलकोट नदी, परलकोट नदी। इसकी लंबाई है अप्रोक्स 135 किलोमीटर और ये सहायक नदी है आपकी इंद्रावती की, इंद्रावती की यह एक सहायक नदी है। ठीक है, अब देखिए कुछ पुस्तकों में आपको लिखा हुआ मिलेगा कि जो कोटरी नदी है, कोटरी नदी का उद्गम होता है राजहरा की पहाड़ी से। राजहरा की पहाड़ी जो कि बालोद में है, बालोद में स्थित राजहरा की पहाड़ी यानी कि दल्ली राजहरा की पहाड़ी, राजहरा की पहाड़ी से जो है आपका उद्गम होता है कोटरी नदी का या परलकोट नदी का। देखिए एक साल 2019 में व्यापम में यह प्रश्न पूछा गया था जिसमें आंसर लिया गया था राजहरा की पहाड़ी, लेकिन उससे पहले और ग्रंथ एकेडमी की पुस्तकों में आपको लिखा हुआ मिलेगा कि मोहला तहसील से यानी कि राजनांदगांव जिला, जब ये जिला अस्तित्व में नहीं आया था, राजनांदगांव जिले के मोहला तहसील से कोटरी नदी का उद्गम होता है जिसकी लंबाई है 135 किलोमीटर, अन्य नाम है परलकोट नदी जो कि इंद्रावती की सहायक नदी है। अब यह हो सकता है कि यहां पर आपका इसी के जस्ट पड़ोसी जिला है आपका बालोद, बालोद के राजहरा की पहाड़ी का विस्तार यहां तक हो सकता है जहां से कोटरी नदी का उद्गम होगा, लेकिन ऐसा कहीं पर भी लिखित में मेरे पास ऑथेंटिक सोर्स नहीं है, ठीक है। तो इसलिए बस याद रखना कि इसका जो उद्गम है ये मोहला तहसील से इस कोटरी नदी का उद्गम होता है, जिसका अन्य नाम है परलकोट नदी, और इसकी लंबाई है 135 किलोमीटर। इंद्रावती की यह एक सहायक नदी है। बाकी राजहरा की पहाड़ी 2019 के व्यापम के एक एग्जाम में इसका आंसर लिया गया है, राजहरा की पहाड़ी से उद्गम, राजहरा पहाड़ी से इसका उद्गम बताया गया है, ठीक है। तो थोड़ा सा अपने स्वविवेक के आधार पर आंसर लीजिएगा, लेकिन ग्रंथ एकेडमी की पुस्तकों में इसका सोर्स मिलता है मोहला तहसील, ठीक है। तो ये था आपका मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी का एक डिटेल वीडियो, ठीक है, जिसमें लगभग सारी चीजें बता दी गई है। अभी ये जिला जस्ट बना है, अभी इसके विकास होने बाकी है, अभी इसमें औद्योगिक क्षेत्र बनाए जाएंगे, यहाँ पे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट किया जाएगा, बहुत से विकासात्मक यहाँ पे जो है योजनाएं चलाई जाएगी। तो इसे जो है अभी इसमें बहुत से डेवलपमेंट बाकी है, अभी इसीलिए इनका विकास हो सके करके इन्हें जो है नए जिले के रूप में अस्तित्व में लाया गया है। तो ठीक है, ये था आपका एक कंप्लीट डिटेल वीडियो मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी। जितनी चीजें हो सकती थी उतना चीजें मेरे द्वारा बता दी गई है। हो सकता है कि कुछ चीजें एक दो फैक्ट जो है छूट गए हो, उसे अपने लेवल पे कवर कर लीजिएगा, लेकिन लगभग मेरे हिसाब से मैंने 80 टू 90% चीजें जो है इसमें कवर करा दिया है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। इसके बाद कल हम देखेंगे आपका तीसवा जिला सारंगढ़ बिलाईगढ़, ठीक। किसी प्रकार का डाउट हो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आप जो है वीडियो को लाइक नहीं करते, थोड़ा सा समय निकाल करके वीडियो को लाइक भी कर दिया कीजिए, ठीक है। चलिए।